हातरस उत्रपदेश पिछले महीने एक युविती से बरबर तरीके से गैंग रेप और हत्या के बाद पिछले कुछ दिनों से चर्चा में रहे हातरस में एक बार फिर ग्रामीनों का उबाल देखने को मिला है। एक नावालिक बच्ची की रेप के बाद मौत हो जाने से नाराज ग्रामीनों और परीजनों ने मंगलवार 6 अक्टूबर को पुलिस नाकामी के खिला विरोध प्रदर्शन कर सडग जाम कर दिया। आरोप है कि नावालिक के मौसेरे भाई ने ही उसके साथ रेप किया। रेप के 15 दिनों बाद बच्ची की दिल्ली के सब्दर जंग अस्पताल में सोमवार 5 अक्टूबर को मौत हो गई। हातरस के नई स्पी विनी जैसवाल ने बताया कि पीडित बच्ची अपने मामा के पास अलीगण में रहती थी लेकिन उसका परिवार हातरस में ही रहता था। जैसवाल ने बताया कि बच्ची की मौत के बाद परिवार के सदस्यों और ग्रामीडों ने अलिगण में एक पुलिस अधिकारी पर केस में लापरवाही और निश्क्रियता बरताने का आरोप लगाते हुए जिले में एक सड़क को जाम कर दिया और विरोध प्रदर्शन करने लगे उन्होंने पताया कि ये मामला पंदरा दिन पुराना है बच्ची के मौसेरे भाई ने उसके साथ दुशकर्म किया था उन्होंने कहा आरोपी भी नाबालिक है और मानसिक रूप से बिमार है इस्थानिय थाने में एक FIR दर्च की गई है इसके बाद आरोपी लड़क अब नहीं कोई मजबूरी है शिक्षा सुधार जरूरी है नई सरकार बनाएंगे शिक्षा में सुधार लाएंगे बदलिये सरकार बदलेगा भिहार मेरी पहली प्राद्मिक ता शिक्षा में सुधार और रोजगार बदलिये सरकार बदलेगा भिहार 129 महनार विधान सवा से रालो सपा उमीद्वार त्रिवेनी कुमार चौदरी को पंखे पर बटन दबा कर भारी से भारी मतों से विज़ाई बनाए झार विज़ाई प्राद्मिक ता झालो से विज़ाई बनाए